गुरु गोरखनाथ विरचित गोरख तंत्र नामक यह पुस्तक तान्त्रिक बहल जी द्वारा प्रस्तुत की गई है। इस पुस्तक के भीतर गोरख शाबर के सभी प्रयोग समाहित किए गए हैं। गुरु गोरखनाथ जी का जीवन चरित्र, नाथ संप्रदाय का परिचय, मच्छेंद्रनाथ और मौनीनाथ जी की कथा, शाबर मंत्र की संपूर्ण साधना, गुरु गोरखनाथ विरचित विशिष्ट शाबर मंत्र तथा बौद्ध तंत्र और गोरख तंत्र का संपूर्ण विवेचन इस पुस्तक में किया गया है। यह प्राचीन एवं प्रमाणिक पुस्तक आज से लगभग 30 वर्ष पूर्व Randhir Prakashan Haridwar द्वारा प्रकाशित की गई थी। तब से लेकर आज तक पाठकों की भारी मांग पर इस पुस्तक के अनेकों संस्करण प्रकाशित हो चुके हैं। गुरु गोरखनाथ जी का नाम योग ज्ञान के साथ साथ तंत्र क्षेत्र में भी प्रसिद्ध है। गोरखनाथ जी के प्रमाणिक शाबर मंत्रों का अपार संग्रह इस पुस्तक में विधि विधान के साथ दिया गया है। तान्त्रिक बहल जी ने नाथ पंथ के लाखों घुमक्कड़ साधुओं के द्वारा बताए गए अनुभूत शाबर मंत्रों का इस पुस्तक में वर्णन किया है। प्राचीन समय में भारतवर्ष में गोरख तंत्र का विशाल साहित्य उपलब्ध था, किंतु आज काल परिवर्तन के कारण उस तंत्र साहित्य में से मात्र कुछ ही संग्रह अनेक पुस्तकालयों में जीर्ण शीर्ण अवस्था में पड़ा हुआ है। ऐसे विलुप्त एवं प्राचीन पांडुलिपियों का अध्ययन एवं शोध करने के पश्चात इस ग्रंथ की रचना की गई थी। गोरखनाथ जी का एक अत्यंत प्रसिद्ध किंतु सूक्ष्म वशीकरण मंत्र इस प्रकार है। ओम जल की योगिन पाताल के नाम, जिस पर भेजूं उस पे नाग, सोते सुख न बैठे सुख फिर देखे, मेरी सुख मेरी बांधो तो बाबा गोरखनाथ की जय। यह मंत्र जितना ग्रामीण एवं अनगढ़ है उतना ही चमत्कारी भी। इस मंत्र की पूरी विधि विधान इस पुस्तक में दी गई है। इसी प्रकार किसी चोर अथवा संदेहास्पद व्यक्ति का पता लगाने के लिए एक प्रसिद्ध शाबर मंत्र इस प्रकार है। ओम नमो नरसिंह वीर ज्यूं ज्यूं तेरी चले, पवन चले पानी चले, चोर चित्त चले ठहराए, चोर ही चाले कथ माया परू करे वीर, या नाथ की पूजा मंत्र टले, तो गुरु गोरखनाथ की आज्ञा न चले, तो चौरासी सिद्ध का आदेश मिटे।
इस मंत्र का पुस्तक में दिए गए विधान के अनुसार प्रयोग करने से चोर का अथवा संदिग्ध व्यक्ति का पता तुरंत चलता है। तान्त्रिक बहल जी ने इस पुस्तक के भीतर तंत्र विद्या की जटिल, कठिन एवं वीभत्स साधनाओं से हटकर सरल शाबर मंत्रों का उपयोग स्पष्ट शब्दों में किया है। गोरखनाथ जी का इतिहास वर्णन करते हुए तान्त्रिक बहल जी कहते हैं, गोरखनाथ जी की यह निश्चित धारणा थी कि जब तक काया शुद्ध नहीं होगी तब तक वह किसी भी ज्ञान को ग्रहण करने में समर्थ नहीं हो पाएगी। इसलिए उनकी दृष्टि में शरीर का शोधन परमावश्यक था। इसीलिए उन्होंने औघड़ और गृहस्थ व्यक्तियों को दोनों को समान रूप से काया शुद्धि एवं तंत्र विद्या के उपयोग की प्रेरणा दी थी। यह एक परम सत्य है कि नाथ संप्रदाय के सभी नवनाथों ने शाबर मंत्र के प्रचार प्रसार एवं उनमें शक्ति उत्पन्न करने के लिए जो कार्य किया वह अद्वितीय है। इस संसार में जब तक यह गोरख तंत्र नामक शाबर विद्या विद्यमान है तब तक गुरु गोरखनाथ जी का नाम बना रहेगा। गोरख तंत्र नामक यह पुस्तक उत्तर भारत के प्रसिद्ध प्रकाशन संस्थान Randhir Prakashan Haridwar द्वारा प्रकाशित की गई है। इस पुस्तक को ऑनलाइन माध्यम द्वारा मंगाने के लिए आप हमारी वेबसाइट पर संपर्क करें। वेबसाइट है W W W dot Randhir books dot com. किसी भी प्रकार की पूछताछ व जानकारी के लिए आप हमें व्हाट्सएप पर संपर्क कर सकते हैं। हमारा व्हाट्सएप नंबर है nine three one five double six seven two one eight. धन्यवाद।